हाय फ्रेंड्स, मैं शिवशंकर शर्मा और Diksha academy Mundra YouTube channel में आप सभी दोस्तों का फिर से स्वागत है। आइए हम पढ़ते हैं एक और चैप्टर साइंस का, रिप्रोडक्शन इन प्लांट, जो कि क्लास 7th का एक चैप्टर है। बहुत ही अच्छा topic है। रिप्रोडक्शन का मतलब मैंने आपको पहले बताया था, हमने जिसमें एनिमल्स का रिप्रोडक्शन पढ़ा था उसमें देखा था कि भाई कैसे जानवरों के अंदर रिप्रोडक्शन होता है। तो आज जो हम पढ़ रहे हैं वो 7th क्लास का reproduction in plants, यानी पेड़ पौधों के अंदर रिप्रोडक्शन कैसे होता है। तो चलिए हम समझते हैं इन चीज़ों को काफ़ी बारीकी से। Recall question, how is seed formed, यानी बीज कैसे बनता है। How does a new plant grow from the stem cutting of a rose. <clears throat> देखो, आपने कलम का नाम सुना होगा, जो रोज के फूल होते हैं ना, तो उसकी एक टहनी को काट करके उससे हम दूसरा नया पेड़ बना लेते हैं, ठीक है। तो वो कैसे बनता है इसमें पूछा है, how does a new plant grow, एक नया पेड़ कैसे बनता है from the stem cutting of rose, rose की स्टेम को काटने से। Why are flowers, fruits and seeds important for plants, और क्यों फूल और आ, मतलब फ्लावर, फल, फूल और बीज क्यों इंपॉर्टेंट है किसी पेड़ पौधे के लिए। तो ये चीज़ें या ये इस तरह के क्वेश्चंस हम अपने दिमाग में रख के इस लेसन को पढ़ना स्टार्ट करेंगे ताकि हमें सारी चीज़ें समझ में आती रहे। <clears throat> You will learn about, और आप इसमें क्या समझोगे, reproduction in plants, plants reproduction कैसे करते हैं, asexual reproduction, asexual reproduction होता है, और vegetative reproduction कैसे होता है, और sexual reproduction in plants ये कैसे होता है। तो तीन तरह का आप इसमें रिप्रोडक्शन पढ़ेंगे। एक तो रिप्रोडक्शन पढ़ेंगे कि क्या होता है, और फिर तीन तरह का रिप्रोडक्शन भी हम इसके अंदर पढ़ेंगे, ठीक है। तो एक डायग्राम बन गया हमारे सामने। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं कहूँगा, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो हैं, टेंथ क्लास तक के वीडियो हम बनाते हैं इसमें, मैथ, साइंस और एसएसटी, हिस्ट्री वगैरह के, तो आपको सारे मिलते रहेंगे। और भी बहुत से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो बच्चों को क्लियर नहीं होते, उसके ऊपर भी हम वीडियो बनाते रहते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ऑल लिविंग थिंग्स रिप्रोड्यूस, <clears throat> जितनी भी जिंदा चीज़ें हैं, लिविंग थिंग्स जिंदा चीज़ें, रिप्रोड्यूस, रिप्रोड्यूस यानी पैदा करती हैं अपने आप जैसा ही। इट इंप्लाइज, इसका क्या मतलब हुआ, they give rise to young one, वो पैदा करती हैं युवा अपने जैसा, ऑफ देयर ओन काइंड, खुद की तरह का। द प्रोसेस बाय विच, इस प्रोसेस को लिविंग बींग्स, जिंदा चीजों के इस प्रोसेस को प्रोड्यूस यंग वन, यानी अपने जैसा दूसरा प्रोड्यूस करना, इज कॉल्ड अ रिप्रोडक्शन, इसको रिप्रोडक्शन बोलते हैं। कहने का क्या मतलब है, कोई भी चीजें अपने ही जैसी चीजें वापस से बना लेती है उसको रिप्रोडक्शन कहते हैं। जैसे हम पैदा हुए, हम हमारे माँ बाप जैसे हैं तो हम उनके ही जैसे हैं, मतलब जैसे भाई मान लो कोई गाय है तो गाय का जो बच्चा होगा वो गाय के जैसा ही होगा, <clears throat> शेर का बच्चा है वो शेर के बच्चे का ही जैसा होगा, तो वो रिप्रोडक्शन हो गया, ठीक है। ऐसे ही पेड़ है, अब मान लो आम की गुठली है तो आम की गुठली से आम का ही पेड़ बनेगा, चीकू का पेड़ नहीं बनेगा, तो इसको हम रिप्रोडक्शन बोलते हैं, यानी अपने ही जैसा दोबारा से पैदा करना। अब reproduction in plants, plants के अंदर रिप्रोडक्शन कैसे होता है? Flower are the reproductive organ of the plant. Flower जो होते हैं वो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं किसी भी प्लांट के। Flower are the reproductive organ of a plant. मतलब कहने का क्या है, कहने का मतलब यह है कि भाई जो फूल है ना उनसे ही दूसरे पेड़ बनते हैं, ये मेन पार्ट हो गया, ठीक है। They contain separate part that produce male and female reproductive cells. अब ये क्या होता है, जो फूल होते हैं ना ये सेपरेट दो पार्ट बनाते हैं, एक तो मेल प्रोड्यूस करता है और एक फीमेल प्रोड्यूस करता है, ठीक है, दो सेल्स होते हैं। The reproductive cell fuse to develop into a seed. अब बीज के अंदर ही सेल फ्यूज होते हैं, the reproductive cell fuse, fuse हो जाता है to develop into a seed, जो बीज के अंदर पैदा होते हैं, ठीक है। विच ग्रो, जो पैदा होता है, and develop into an individual plant, और एक अकेला पेड़ बना लेता है। अब देखो कहने का क्या मतलब है, रिप्रोडक्शन करने के लिए एक फीमेल और एक मेल चाहिए sexual reproduction में। अब जो फूल होते हैं ना, फूल, वो फूल क्या करते हैं, वो ऑर्गन्स पैदा करते हैं, मेल अलग और री, फीमेल अलग, ठीक है। और फिर वो एक बीज बनाते हैं, और बीज जब फ्यूज होता है या बीज के अंदर जो सेल फ्यूज होता है, कहने का मतलब क्या है, जब बीज अंकुरित होता है तो वो अपने आप में ही एक नया पेड़ बन के तैयार हो जाता है। Some plant have the ability to produce new plant. कुछ पेड़ पौधों में योग्यता होती है कि वो अपने नया बना ले फ्रॉम देयर पार्ट, अपने हिस्से से, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे the stem cutting of rose plant can be replanted to give rise of a new rose plant. अब देखो फूल जैसे गुलाब का या मान लो किसी भी और बहुत सारे ऐसे होते हैं जिनकी आप टहनी काट लो और उसको बो दो तो वो वापस वैसा ही हो जाएगा। जैसे एलोवेरा देखा होगा आपने, एलोवेरा का पत्ता लो और उसको ज़मीन में गाड़ दो, वो एलोवेरा वापस से पैदा हो जाएगा। इसी तरह से leaves and root of some other plants, ऐसे ही कुछ पत्ते और कुछ क्या होता है जड़ें भी बोई जाती हैं और वो अपने जैसी पैदा कर लेती है। जैसे अदरक आपने देखी होगी, ठीक है, अदरक है, आलू है, ठीक है, ये रूट्स हैं और ये अपने जैसी रूट्स अपने आप पैदा करने लग जाते हैं। As such three modes of reproduction as seen in plants. तो पेड़ पौधों में आप अगर रिप्रोडक्शन देखना चाहोगे तो ये तीन तरह का होता है, जैसे हमने पहले ऊपर पढ़ा था साइड में, sexual, Asexual और vegetative. तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं Asexual, ठीक है। इसमें क्या होता है, it is a process by which a single parent body, प्रोड्यूस यंग वन, ठीक है। अब होता क्या है भाई, एक ही बॉडी होती है, मेल फीमेल नहीं होते अलग अलग, और वो अपने जैसा बना लेता है। Asexual reproduction is commonly in simple plant, ये साधारण पेड़ पौधों में होता है, such as algae and fungi, जैसे एल्गी और फंजाई में। इन दिस मेथड, इस मेथड में plant body simple divide into two और मोर पार्ट्स, ठीक है। आप एल्गी के बारे में पढ़ेंगे जिसमें क्या होता है भाई, एल्गी है ना खा खा के बड़ी हो जाती है, जैसे ये दो न्यूक्लियस हो गए इसके अंदर, और फिर क्या होगा, ये इसके टूट टूट के दो बन जाएंगे अलग अलग, ठीक है। इसके बाद ऐसा हो जाएगा, फिर ये फिर वापस से बड़े हो जाएंगे, फिर उसके अंदर दो न्यूक्लियस बन जाएंगे और फिर उसके दो टुकड़े हो जाएंगे अलग अलग। तो इस तरीके से चलता है एल्गी में। तो इसको Asexual reproduction कहते हैं। इसमें एक ही पार्ट होता है, वो एक ही पार्ट क्या करता है, दो बना लेता है अलग अलग अपने आप को। जैसे कोई खा खा के बहुत बड़ा हो जाए, फिर टूट के उसके दो हो जाए, फिर वो और बड़े होते चले जाए, फिर वो टूट के और बड़े हो जाए, इस तरीके से। फिर उसके बाद आता है vegetative reproduction. इसमें क्या होता है, this is also asexual method of reproduction which occur in higher plants. This in this method any part of the plant other than the reproductive part can give rise to a new individual plants. अब देखो जैसे ये पेड़ बड़ा हो जाता है, vegetative में क्या होता है, जब कोई पेड़ बड़ा होता है, ठीक है, in occur is a higher plants in this method. अब इस मेथड में क्या होता है भाई, उस पेड़ का कोई भी हिस्सा अपने आप को नया बना सकता है। Such plant part is called a vegetative part, thus the method is called the vegetative reproduction. और इसी मेथड को vegetative reproduction कहते हैं, ठीक है। फिर बोल रहा है Asexual, अब sexual आ गया, Asexual ऊपर था, ये sexual आ गया। Sexual reproduction में क्या होता है, it is the process by which both the parent bodies, ठीक है, दोनों यानी मेल और फीमेल दो बॉडीज हो गई, ठीक है, take part in producing young one, और ये यंग वन प्रोड्यूस करने में सहायक होती हैं। कैसे? The male and female part of the plant produce reproductive cell which fuse together forming a single cell called the zygote. अब देखो दो हिस्से होते हैं, ठीक है, मेल का अलग और फीमेल का अलग, दोनों सेल मिल करके एक सेल बनाते हैं जिसको जाइगोट बोलते हैं, ठीक है। The zygote grow and develop into a seed, और जाइगोट ग्रो होता है और डेवलप होता है बीज के अंदर। When this seed is planted into the soil, जब इस बीज को हम मिट्टी में बो देते हैं, it give rise to a new plant, तो ये नया पेड़ बन जाता है। Let us understand each mode of reproduction in detail. तो बोला चलो हर प्रोडक्शन को हम डिटेल में पढ़ते हैं। अब देखो Asexual reproduction, सबसे पहले already discuss asexual reproduction observe in a simple plant such as algae, fungi. फिर budding, fragmentation and spore formation, इस तरीके से बनता है। कहने का मतलब क्या होता है, अलग अलग बन जाते हैं। देखो बडिंग, बडिंग का समझ लो, सबसे पहला है बडिंग।
बडिंग में बोल रहा है सिंपल यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, बिल्कुल साधारण सा कोई भी ऑर्गेनिज्म जैसे यीस्ट है, exhibit budding. In this method a single cell projects a small bulb like outgrow. देखो जैसे ये हो रहा है, एक सिंगल सेल है उसमें से एक अलग बल्ब की तरह निकलने लग गया, जिसे क्या बोलेंगे, बड। क्या बोलेंगे, bud, is called a bud. At one end, एक हिस्से में से the nucleus of the cells divide into two, फिर उसके न्यूक्लियस भी दो में डिवाइड हो जाएंगे। ये देखो पहले एक है, यहाँ पे एक न्यूक्लियस है, यहाँ भी एक है, ये अब देखो दो बनने लग गए, फिर ये यहाँ पे किनारे पे आ जाएगा और फिर टूट के दो अलग-अलग न्यूक्लियस हो जाएंगे। जैसे ही दो अलग-अलग न्यूक्लियस होंगे तो ये दो सेल बन जाएंगे अलग-अलग, ठीक है। <clears throat> इसको क्या बोलते हैं, बडिंग। Asexual reproduction में होता है। फिर ये कोई एक एक्टिविटी है, बोल रहा है इस एक्टिविटी को करके देखो, तो इस एक्टिविटी का ऑब्जर्वेशन देखते हैं हम, कंक्लूजन की, मतलब एक्टिविटी करने से हुआ क्या। When dissolve in warm water and sugar, ये बोल रहा है जब कोई चीज गर्म पानी या चीनी में डिसॉल्व होती है, the yeast cells become active, तो यीस्ट सेल जो है वो एक्टिव हो जाते हैं, they start multiplying by budding, और वो बडिंग की सहायता से क्या हो जाते हैं, बढ़ने लग जाते हैं। Which result in increasing in the volume of the solution, bubble are not in the bowl, a certain characteristic smell is also given out indicating alcohol, alcohol की स्मेल भी आती है, ठीक है। ब्रेड भी इसी प्रोसेस से बनाए जाते हैं। <clears throat> फिर है फ्रेगमेंटेशन, दूसरा जो Asexual का वो है फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन में क्या होता है, इज ऑब्जर्व्ड इन प्लांट, प्लांटों में पाया जाता है, such as the algae Spirogyra, Spirogyra नाम की एल्गी है, उसके अंदर ऐसा होता है। The algae can be seen on the surface of pond, जो समुंदर में यानी, अ, कहीं भी सागर में, सागर के सरफेस पे आपको जो, या किसी तालाब के, अ, उसके ऊपर आपको ग्रीन ग्रीन कलर की जो चीज मिलती है। And ditch into the form of slimy green plants, बिल्कुल चिकने चिकने हरे रंग के, अ, पेड़, अ, प्लांट्स होंगे। ड्यूरिंग फ्रेगमेंटेशन, फ्रेगमेंटेशन के दौरान a part of the parent body detaches, break away, टूट जाती है from the parent plants. This part of fragmentation develop into a new individual plant. अब देखो जैसे ये रहा एक स्टार्टिंग, और ये टुकड़े हो गए दो में डिवाइड हो गई, फ्रेगमेंट हो गई, फिर ये बड़ी हो जाएंगे और फिर ये टुकड़े हो गए दो में डिवाइड हो जाएंगे, ठीक है। स्पाइरोगेरिया, स्पाइरोगेरिया में ये ऐसा होता है, ठीक है। ये फ्रेगमेंटेशन का एक प्रोसेस है, इसको एक तरह की ये एल्गी भी होती है। फिर तीसरा आ गया है Asexual में spore formation. Spore formation is observed in the plant such as fern and mosses, ठीक है। अब फर्न एंड मोजेस में ऐसा होता है, देखो ये स्टेम दिखा रखा है, ये तना है इसका। Spore and release in a large number. अब देखो ऊपर से ये कुछ झड़ रहा है, देखो ये बिंदी सी दिख रही है आपको स्पोर्स, ठीक है। अब ये स्पोर्स जब जमीन पे गिरेंगे तो ये अपने आप को नया पैदा कर लेंगे। Spore fragmentation when they land on a medium, और जमीन उन्हें मिली जाएगी तो ये अपने आप में एक जंगल सा बनाते चले जाएंगे। These plant multiply with the help of spores. Spores are reproduce या produce by the parent plant in large number. These spores germinate under favourable condition to grow into new plants. अब ये बीज जमीन पे गिर जाते हैं, जैसी फेवरेबल कंडीशन होगी और ये पैदा होने शुरू हो जाएंगे। फिर vegetative reproduction का देख लेते हैं। The vegetative part such as root, stem and leaf.
जड़, तना और पत्तियां, ठीक है, ये vegetative पार्ट में काम आती हैं। Of some plant also have the ability to produce new plant. कुछ प्लांटों में एबिलिटी होती है नए प्लांट्स बनाने की। The type of reproduction in which plant part are use to produce new plants is called a vegetative reproduction. अब जिन भी पौधों में मान लो ऐसी एबिलिटी होती है कि उनके हिस्से से नया, अ, प्लांट बन जाए, वो vegetative प्रोड्यूस होता है। Vegetative production can be either natural और artificial. अब ये natural भी हो सकता है और artificial भी, ठीक है, मतलब प्रकृति में अपने आप भी होता जाए और आदमी भी उसे बना सके। तो natural मेथड में देखते हैं। <coughs> Vegetative reproduction in some plants occur naturally and is not induced by man, ठीक है, आदमियों के द्वारा इसमें कोई हस्तक्षेप नहीं होता। Plants that multiply through their roots, वो अपनी जड़ों को मल्टीप्लाई करते हैं। Plants such as dahlia, sweet potato, asparagus reproduce with the help of their roots. These root have food storage in them and can be stored for multiplication in the next session. ये देखो जैसे दिखा रखा, ठीक है, ये डाइला है, ठीक है, और ये एक देखो ये स्टोर कर रहा है अपनी जड़ों के अंदर खाने को, ठीक है। फिर ये आगे दिखा रखा है, ये पहले एक था, फिर एक के तीन हो गए, फिर और ज़्यादा हो गए, ठीक है, इस तरीके से चलता रहता है। या मान लो स्वीट पोटैटो इसी तरीके से उगते हैं, एक की जड़ है दूसरी के साथ अटैच हो गई, फिर दूसरी की तीसरी के साथ, और ये फिर एस फ्रेगस, ठीक है, <clears throat> इस तरह से होता है। Plant that multiply through their roots, ये अपनी जड़ों की सहायता से अपने आप को बढ़ाते रहते हैं। देखो ये इसकी जड़ों से ये दूसरा निकल गया, फिर यहाँ से ये दूसरा निकल गया, इस तरीके से निकलते रहते हैं। एलोवेरा भी इसी तरीके से निकलता है। Plants that multiply through their stem, अब जो अपनी जड़ों की सहायता से बढ़ते हैं। Different plants undergo vegetative reproduction through their stem in a different way. अब अलग अलग पेड़ पौधे होते हैं ना, वो उनकी अलग अलग तरीके होते हैं उनकी अपनी जड़ों को ब-, बढ़ाने का। Plants सच एज ग्रासेस, जो घास वाले पेड़ होते हैं, स्ट्रॉबेरी एंड, अ, ये क्या है, क्राइसंथेमम, फिर bear root and shoots at every node on the stem. अब देखो सबका अलग अलग तरीका है। ये देखो ये एक जड़ से जुड़े हुए हैं, ठीक है, और बाकी फिर अलग अलग निकल रहे हैं। ऐसे ये भी एक, एक से जुड़े हुए हैं और बाकी फिर अलग अलग, फिर ये एक जड़ में से अलग निकल रहे हैं, ठीक है, इस तरीके से। तो ये इस तरीके से <clears throat> होते हैं। Some plants have underground stem that can produce new plant. These stems are swallow because of the food stored in them. The food can be used by the new plants to grow underground stems are of four kind, ठीक है। और ये जो खाना जो स्टोर होता है ना इनके नीचे जड़ों के अंदर, इसके चार प्रकार होते हैं। कौन सा किस किस रूप में होता है? राइजोसोम्स, बल्ब, ट्यूबर्स और कॉर्म्स। इस तरीके से ये खाना स्टोर होता है। ये होता क्या क्या है देखो समझ लो। राइजोम्स, जैसे राइजोम्स जो टाइप का खाना स्टोरेज होता है वो होता है टर्मरिक, हल्दी में, जिंजर अदरक में, केले में, ठीक है, बियर, बर्ड्स, केले में buds can grow into new plants, जो नए पेड़ बना सकते हैं। फिर ट्यूबर्स, ट्यूबर्स क्या होता है, पोटैटो हो गया, ठीक है। Have eyes, they produce buds under favourable condition, these buds can produce new plants, और ये नए पौधे बना लेता है। फिर बल्ब, बल्ब प्याज हो गया। The onion have a number of fleshy leaves arrange in a circle that storage food. They also have a flatten stem at the base of the fleshy leaves which produce a new plant under favourable condition. यानी इसके पत्तों से ही इसके नए बीज बन जाते हैं जब इसका फेवरेबल कंडीशन आती है। Corms of a gladiolus colocasia है, ठीक है, ये दिखा रखा है। <clears throat> तो इस तरीके से अपनी जड़ों से ये बना लेते हैं। फिर ये एक और एक्टिविटी दे दी, इसमें ऑब्जर्वेशन हम पढ़ते हैं सीधा। New shoots can be seen emerging from the potato tuber. अब देखो जो आलू होता है ना, उसमें अलग-अलग से बीज से निकल जाते हैं। जब हम उनको काट लेते हैं इस तरीके से अलग-अलग करके, ठीक है, और फिर उसका जैसे ये एक हिस्सा है, फिर ये एक हिस्सा है, ये एक हिस्सा है, ये एक हिस्सा है, इन हिस्सों को अलग-अलग बो देते हैं और इनसे ही आलू नए पैदा हो जाते हैं। Plants that multiply through their leaves, अब पत्तों से ज़्यादा बनने वाले। The plant bryophyllum develop small bulb buds on the margin of their leaves. These bud fall off from the parents plant and grow into the new plants. अब देखो जैसे पत्ते हैं, पत्तों के किनारे पे ये लीफ बड्स, दूसरे लीफ बड्स हो गए और ये ही नया पेड़ बना देंगे अपने आप में, ठीक है। <clears throat> तो ये तो था natural मेथड। अब artificial मेथड देखो। Sometime vegetative reproduction is induced artificially by human, especially in case of commercially important, important plant. Cutting, grafting and layering are some such methods. ठीक है, इस तरीके से वो उनको बढ़ाते हैं। देखो जैसे ये इसमें से काटा और ये दिखा रखा काटा हुआ टुकड़ा और उस काटे हुए टुकड़े को इधर लगा दिया, ठीक है, तो इस तरीके से भी होता है। Cutting, in this method a part of parent plants, generally the stem, is cut and replanted separately in the soil. उसको जमीन में लगा दिया जाता है। After a few days the cutting produce its own shoot and root, और कुछ दिनों के बाद वो अपनी खुद की जड़ें बना लेता है और उन जड़ों से ही वो पैदा होना शुरू हो जाता है। Thus growing into a new plants, this method is used for multiplication of sugar cane, rose, bougainvillea and hibiscus. और ये सारी चीज़ें जिन जिनके नाम लिखा है मैंने, ये सारी क्या हो जाएंगी, पैदा हो सकती हैं इस तरीके से, यानी उनको काट के और दूसरे में लगा दो, वो वैसी की वैसी बन जाएंगी। दूसरा है ग्राफ्टिंग। ग्राफ्टिंग मेथड है। This method is generally use to merge the qualities of two different varieties of plant in a single plant. In this method, इस मेथड में the vegetative part of a desired variety known as scion, ठीक है, vegetative पार्ट को स्कायन बोलते हैं, is attach to the base of the second plant, जो अटैच होता है दूसरे पेड़ के हिस्से से, नोन एज स्टोक, जिसे हम स्टोक कहते हैं। The two part are then bound together and allow to grow flowers. देखो जैसे इसमें दिखा रखा है।
ये देखो ये मेन पेड़ हो गया और ये ऊपर से काट के उसके अंदर ठूक के इसको हमने बांध दिया, ठीक है। ये दो तरह के अलग अलग फूल थे, ठीक है। और अब ये धीरे धीरे लास्ट में ऐसा बन जाएगा। The new plant has both desired quality, अब इसके अंदर दोनों फूलों की क्वालिटी आ जाएगी, ठीक है। Large root system desired quality और लार्ज फ्लावर डिजायर्ड क्वालिटी, जैसा हमें दो तरह की चीज़ें चाहिए थी दोनों को मिला करके हमने ऐसा बना दिया, तो तीसरे में ऐसा बन जाएगा। This method is commonly use for, ये मेथड जो है ना वो यूज किया जाता है for growing fruit, ornamental plants such as rose, mango, guava and certain citric plants. इन सभी प्लांट्सों में ऐसा किया जाता है। लेयरिंग, अब देखो लेयरिंग एक और अनदर मेथड है। In this method the branch of a plant is bent and buried under a layer of soil. अब कोई ब्रांच है उसको मोड़ के और उसको जमीन में गाड़ दिया जाता है। After some time the portion of a branch buried underground develop root and shoot. अब वो अपनी जड़ें और वो बना लेती है। The connecting branch is then cut off and the newly produced shoot is plant separately. This method is commonly used to multiply plants like grapes, jasmine and bougainvillea. इन सभी चीज़ों में भी ऐसे <clears throat> हो सकता है। फिर आता है advantages of a vegetative reproduction. अभी देखो हमने पढ़ा था मेथड, ठीक है, अब उसके फायदे पढ़ेंगे हम। एडवान एडवांटेजेस ऑफ vegetative reproduction, तो इसका फायदा क्या क्या होता है चलो पढ़ते हैं। Vegetative reproduction has a lot of advantages, some of them are mention below, जिनमें से कुछ नीचे दिए हुए हैं। New plants can be grown more rapidly and in large number as compare to a sexual reproduction, ठीक है, नए पौधे होते हैं जो ज़्यादा तेजी से बढ़ते हैं कंपेयर टू sexual reproduction के। It is an assured method of growing new plants as the plant grow directly out of the parent plants, और पेरेंट प्लांट से डायरेक्ट हम बना सकते हैं और हमें पक्का रहता है ये वैसा ही बनेगा। Unlike this method, seed produce by sexual reproduction may not germinated if they do not get the correct amount of air, water and warmth. अब देखो इस मेथड का क्या फायदा होता है, अगर मान लो आप बीज से वो चीज़ लगाते हो और उसको सारी चीज़ सही नहीं मिली, हवा पानी और गर्मी, तो हो सकता है वो सेम वैसे का वैसा ना बने। लेकिन इस मेथड में बिल्कुल श्योर है कि वो बनेगा ही बनेगा, क्योंकि वो डायरेक्ट बना रहे हैं, हम पेड़ से पेड़ बना रहे हैं। Only one parent plant is required for the produce of a large number of plants, और एक ही प्लांट से हम बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं उसकी जड़ों से दूसरे। ऑल द कैरेक्टरिस्टिक्स और quality of the parent plant are preserved in the new plant, और सारी वही की वही क्वालिटी नए जो पेड़ पौधे बनेंगे उनके अंदर आ जाएंगी। This method make it possible for non flowering plant to reproduce, और इसी मेथड से आ, मतलब आ, ऐसा भी पॉसिबल नहीं होगा कि भाई मतलब कि जो नए पौधे बन रहे हैं ना वो नॉन फ्लावरिंग हो, मतलब सब में फूल लगेंगे ही लगेंगे, तो अलग ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो ये कुछ क्लासिफिकेशन फॉर द sexual और sexual और vegetative reproduction इनके आंसर हैं, तो ये कुछ पहले से दिए हुए हैं यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे sexual reproduction in plants. तो आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel Diksha academy Mundra. Thank you friends.